नमस्ते दोस्तों, मैं Rashmi Bhagat आपका CurryBasket में स्वागत करती हूँ। अगर आप इस चैनल पे नए हैं या अभी तक इस चैनल को सब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को प्रेस करें, फिर बेल आइकॉन पे ऑल बटन को प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, जहाँ पे आपको ढेर सारी रेसिपीज़ देखने को मिलेंगी। चलिए अब हम आज की वीडियो में चलते हैं। आज हम बनाने वाले हैं Thekua, जो कि बिहार की सबसे फेमस स्नैक्स में से एक है। हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में इसे खजूर या खेजूर रोटी कहते हैं। ज़्यादातर इसे छठ पूजा में बनाया जाता है, क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन के टाइम पे बाहर की चीज़ें खाना सेफ़ नहीं है। तो इस साल मैं festive season में आप सभी से कुछ ऐसी recipe शेयर करूँगी जिसकी Ingredient सिंपल होने के साथ-साथ इसे आसानी से भी बनाया जा सके और आपकी क्रेविंग भी शांत हो सके। Thekua कई तरह से बनाया जा सकता है। आप इसे मैदे के साथ बना सकते हैं, मैदे और सूजी के साथ, सूजी और आटे के साथ भी बना सकते हैं। आज हम इसे आटे के साथ बना रहे हैं। तो चलिए देखते हैं आटे का Thekua बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए और इसे कैसे बनाना है। Thekua बनाने के लिए लें आटा दो cup, नारियल दो टीस्पून, इलायची का पाउडर हाफ टीस्पून, सौंफ वन टीस्पून। अगर आप चाहें तो आप अपनी पसंद की ड्राई फ्रूट्स या नट्स ले सकते हैं टू टीस्पून। घी या बटर लें दो बड़े चम्मच। अगर आप घी यूज़ कर रहे हैं तो दो पिंच नमक ऐड करें, वरना अवॉइड करें। सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद इसकी मुठिया बांधें। मुठिया बन जानी चाहिए और इसे तोड़ने पर आसानी से टूट भी जाना चाहिए। अगर आपके आटे की मुठिया नहीं बंधती है तो थोड़ा सा और घी ऐड करें, और अगर आपकी मुठिया आसानी से नहीं टूटती है तो और सारे इंग्रेडिएंट्स थोड़ा-थोड़ा बढ़ा लें। गुड़ लें हाफ cup, हाफ cup दूध लें, मिक्स करें और इसे घुलने के लिए छोड़ दें। गुड़ वाला दूध तैयार हो जाने के बाद इसे आटे में थोड़ा-थोड़ा डालकर आटा लगाकर तैयार करें। ध्यान दें, आटे से आपको खेलना नहीं है, इसे बाइंड करना है। जैसा आप रोटी या चपाती के आटे के साथ करते हैं वैसा बिल्कुल नहीं करना है, और ना ही आपको डो को सख्त रखना है, ना ही इसे ज़्यादा सॉफ्ट करना है। आटा तैयार हो जाने के बाद आटे में से छोटी सी लोई लें, इसकी मुठिया बांध लें बिल्कुल अच्छे से, और फिर गोल करें और अपने सांचे में ढाल लें। ठीक इसी तरह आपको सारा का सारा जो Thekua है वो तैयार करना है।
अब कढ़ाई गर्म करें, तेल डालें, तेल अच्छी तरह से गर्म करें, एक छोटा सा टेस्टर डालें, फिर एक एक करके जितना कढ़ाई में आ सके Thekua डालते जाएं। आंच कम कर कर धीरे धीरे पकाएं। Thekua सुनहरा होने तक तलें, तेल से बाहर निकालें और इसी तरह सारे ठेकुए को तल करके तैयार करें। तैयार हो चुके ठेकुए को आप कुकीज़ की तरह खा सकते हैं, चाय के साथ खा सकते हैं, डिब्बे में एक से दो महीने तक बंद कर कर रख कर जब मन चाहे तब खा सकते हैं। आज की recipe के लिए बस इतना ही। अगर आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ और आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो पे। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.